नमस्कार, आप देख रहे हैं rewari update और आज 26 जून का हेल्थ बुलेटिन जिला प्रशासन ने जारी कर दिया है, जिसमें ये कहा है कि जिले में आज 15 नए पॉजिटिव केस कंफर्म हुए हैं और अब जिले में जो पॉजिटिव केसों की संख्या है वो बढ़कर 233 हो गई है। हालांकि इनमें से बयासी लोग स्वस्थ होकर अपने घर भी लौटे हैं, लेकिन दुख की बात यह है कि इनमें से पाँच लोगों ने अपनी जान गंवा दी। आज जो पांचवें व्यक्ति की मौत हुई है वो अजय नगर का चौवन वर्षीय व्यक्ति था, जो कुछ दिन पहले पॉजिटिव कंफर्म हुआ था और बीती रात रेवाड़ी के नागरिक अस्पताल में उस व्यक्ति की मौत हो गई, जिसके बाद जिला प्रशासनिक अधिकारी उसका जो अंतिम संस्कार करने के लिए गढ़ी बोलनी रोड स्थित शक्ति नगर की शमशान भूमि में पहुंचे, जहां स्थानीय लोगों ने शमशान भूमि के गेट पर ताला लगा दिया और कहा कि जिस जगह का मृतक रहने वाला था उसी शमशान भूमि में इसका अंतिम संस्कार कराया जाए। करीबन दो घंटे तक स्थानीय लोगों के साथ जिला प्रशासनिक अधिकारियों ने मत्था पच्ची की, लेकिन स्थानीय लोग नहीं माने और फिर हार कर शव को यादव नगर स्थित शमशान भूमि में ले जाकर अंतिम संस्कार किया गया। आपको बता दें कि अभी तक जिले में चार हज़ार छः सौ उनहत्तर सैंपल्स लिए गए हैं, जिनमें से 215 सैंपल्स की रिपोर्ट आना अभी बाकी है, जबकि इनमें से 233 लोग पॉजिटिव आए थे, जिनमें से बयासी लोग स्वस्थ होकर अपने घर पहुंच चुके हैं, जिनमें पाँच लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि 146 लोग अभी भी एक्टिव है, जिनका अलग-अलग अस्पतालों में या फिर उनको होम आइसोलेट किया गया है। आज भी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के आधार पर स्वास्थ्य विभाग ने छप्पन सैंपल्स लिए हैं। जिले में आज जो पंद्रह नए पॉजिटिव केस कंफर्म हुए हैं, जिनमें तीन खंडोड़ा, एक एक रतनथल, अजय नगर, कुतुबपुर, शास्त्री नगर, राधा संतोष कॉलोनी धारोड़ा, बंजारवाड़ा, लियो चौक, पालावास, आनंद नगर, सेक्टर तीन रेवाड़ी, कमालपुर व बासी ताबराय मोहल्ले का है। नए पॉजिटिव केस मिले हैं। इन सभी इलाकों में स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो आगामी कार्रवाई की जाती है COVID19 प्रोटोकॉल के तहत, वो शुरू कर दी गई है। साथ ही जो पहले कल यानी परसों जो पॉजिटिव केस मिले थे उन इलाकों को कंटेनमेंट जोन घोषित कर वहां पर ड्यूटी मजिस्ट्रेट नियुक्त किए गए हैं। साथ ही उन इलाकों में किसी भी तरह की लोगों को दिक्कत ना हो उसको लेकर सप्लायर्स भी नियुक्त किए गए हैं, जो फल सब्जी और अन्य जो मूलभूत सुविधा है उसकी पूर्ति करेंगे।